Hello friends, foodlifeprocess में आप सभी का welcome है। आज मैं आपके साथ अंडा करी की एकदम नई, एकदम differentrecipe शेयर करने जा रही हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये देखने में बहुत ही डिफरेंट लग रही है, एकदम अलग है ये रेसिपी। तो चलिए रेसिपी की शुरुआत करते हैं। अंडा करी बनाने के लिए हमने लिए हैं पाँच बॉयल अंडे, दो प्याज कटे हुए, चार पांच लहसुन की कलियाँ और मैंने दो हरी मिर्ची ली है। आधा चम्मच जीरा लेंगे हम। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिएगा। हल्दी आधा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच, धनिया पाउडर एक चम्मच, गरम मसाला हम आधा चम्मच इस्तेमाल करेंगे और तेल हम इसमें तीन से चार चम्मच के करीब बड़ा चम्मच इस्तेमाल करेंगे। तो चलिए अब हम इसे बनाने चलते हैं। अंडा कड़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम अंडे को ऐसे टू पार्ट्स में काट लेंगे सारे अंडे को। ये एकदम नई रेसिपी है, एकदम differentrecipe है। तो इस तरीके से हम बनाएंगे अंडा करी। आप देखिए, मैं अंडे में कोई छेद नहीं कर रही हूँ, कोई कट नहीं लगा रही हूँ। मैं अंडे को डायरेक्ट दो पार्ट में काट दे रही हूँ। इस तरह से हमें काटना है, आप देख सकते हैं। अंडे को मैंने इस तरह से काटा है। अब हम इसे फ्राई करने चल करेंगे। तो चलिए अब हम इसे फ्राई करने चलते हैं। सबसे पहले कढ़ाई में हम तीन से चार चम्मच के करीब तेल डाल देंगे और तेल जैसे ही गर्म होगा हम अंडे को उल्टे साइड से फ्राई करेंगे और जिस साइड से हमारा कटा होगा ना उस साइड से हमें अंडे को सीधा फ्राई नहीं करना है। पहले पहले हम इसे उल्टा करके डालेंगे। इस तरीके से हमारे अंडे के ऊपर जो क्रिस्पी लेयर आ जाएगी ना, वो उसमें और बहुत अच्छा टेस्ट और इतना बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा। तो हमें अंडे को इसी तरीके से फ्राई करना है। आप देख सकते हैं मैं अंडे को फ्राई कर रही हूँ। एक साइड से हमारे अंडे जब फ्राई हो जाएंगे तो हम इसे पलट देंगे और इसे दूसरे साइड से फ्राई करेंगे। एक एक करके हम इसे आराम से पलटेंगे। आप देख सकते हैं मैं बहुत आराम आराम से इसे पलट रही हूँ। इससे क्या होगा, हमारा बीच वाला पार्ट, मिडल पार्ट जो होता है योग अंडे का येलो वाला पार्ट, वो टूट के निकलेगा नहीं। आप इस तरीके से अंडा करी बनाएंगे तो आपकी अंडा करी बहुत डिफरेंट लगेगी खाने में भी और ये बहुत ही टेस्टी बनती है। जिस तरह से मैं आपको बता रही हूँ, अगर आप इसी तरीके से अंडा करी बनाएंगे तो। तो चलिए आप देख सकते हैं अब हमारा अंडे फ्राई हो चुके हैं। तो मैं इसे एक एक करके निकाल लेती हूँ। निकालते वक्त ध्यान रखिएगा कि अंडे फूटते हैं तो बहुत ही आराम से और बहुत ही ध्यान से निकालिएगा। तो हमारे अंडे मैंने फ्राई कर लिए हैं, तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं हमारे अंडे फ्राई हो चुके हैं। अब हम कोई एक्स्ट्रा तेल नहीं लेंगे।
उसी तेल में हम दोनों मिर्ची डालेंगे और जीरा डालेंगे। जैसे ही हमारा जीरा चटक जाएगा, हम इसमें अपने कटे हुए प्याज डाल देंगे और लहसुन की कलियाँ मैंने साबुत ली है। मैंने कोई लहसुन का पेस्ट नहीं लिया है, ना उसे क्रश किया है। एकदम साबुत साबुत मैंने कलियाँ डाली हैं, आप देख सकते हैं, जो कि एकदम पक के बहुत ही सॉफ्ट हो जाती हैं। तो वो एक अलग ही फ्लेवर देता है, आपकी अंडा कड़ी और भी बहुत टेस्टी बनेगी। अब मैं इसमें अपने मसाले डाल दूँगी। मसाले में मैंने हल्दी आधा चम्मच लिया है, लाल मिर्च आधा चम्मच लिया है। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो और डाल सकते हैं आप। और धनिया पाउडर एक चम्मच डाला है। अब मैं नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। अब मैं इसे मिक्स करके और इसे दो मिनट तक मिक्स करेंगे, ज़्यादा मिक्स नहीं करेंगे। हम, आप देख सकते हैं हमारे प्याज बहुत अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। इसे ढक इस तरीके से तेल में मसाले डालेंगे तो ये बहुत अच्छा कलर देता है। आपकी सब्ज़ी का, आपके अंडे कड़ी का, सबका बहुत अच्छा कलर आएगा। अब हम इसमें गरम मसाला डाल देंगे। गरम मसाला मैं आधा चम्मच के करीब डाल रही हूँ। इसमें हम ज़्यादा स्पाइसी नहीं रख रहे हैं क्योंकि इसलिए मैं ज़्यादा मसाले नहीं डाल रही हूँ। अब हम इसे एक बार फिर से मिक्स करेंगे और अब इसमें हम अपने देख सकते हैं, मैं लहसुन आपको तोड़ के दिखा रही हूँ। हमारे लहसुन कितने अच्छे से पक चुके हैं। मैंने इसे कोई पहले से काटा नहीं है, ये ऑलरेडी बहुत साबुत लहसुन डाल दिया है मैंने छिलके बस। हाँ और इसे मैं इसे इस तरह से तोड़ तोड़ के दिखा रही हूँ आपको कि हमारे लहसुन अभी से इतने पक चुके हैं। तो जब हमारे मसाला पक जाएगा तो कितना टेस्टी लगेगा। तो अब हम इसमें पानी डाल देते हैं और पानी आप अपनी ग्रेवी के अकॉर्डिंग, ग्रेवी की थिकनेस आपको कैसी रखनी है उसके अकॉर्डिंग डालिएगा। और इसे हम ढककर एक बॉयल आने तक इसे पकने देंगे। तो चलिए जब तक हमारा एक बॉयल आ चुका है तो अब हम इसे ढक्कन हटाकर एक बार मिक्स कर लेंगे और इसमें अपने फ्राई किए हुए अंडे एक एक करके डालेंगे। एक साथ नहीं डालना है क्योंकि हमारे येलो वाला पार्ट निकल सकता है अंडे में से और हम इसे एक एक करके इस तरीके से डालेंगे। हमने गैस का फ्लेम इस वक्त धीमी कर दिया है क्योंकि हमें अंडे डालने हैं। अंडे इस तरीके से डाल देंगे। तरीके से हम अंडे डालेंगे और इसे पकाएँगे। इसमें मैं एक मसाला और डालूँगी जो कि पूरी तरीके से optional है। अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं डालना चाहते तो मत डालिए, पर मैं रिकमेंड करूँगी डालिए तो इससे और टेस्ट अच्छा आता है। इसमें मैं चिकन मसाला डाल रही हूँ, ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ, सिर्फ एक चौथाई चम्मच डाल रही हूँ, छोटा चम्मच, और इसे अच्छे से डाल के मिक्स कर देंगे। मिक्स ना भी करें तो चलेगा क्योंकि इसे हम खौल आने तक पकाएंगे। जैसे ही ये बॉयल होगा, इसका खौल आएगा तो हमारा चिकन मसाला ऑलरेडी मिक्स हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं।
देख सकते हैं कि हमारे अंडा करी में, Eggcurry में बॉयल आना स्टार्ट हो चुका है। तो ये ज़्यादा देर हम इसे बॉयल नहीं करेंगे क्योंकि हमें जितनी थिक ग्रेवी की थिकनेस चाहिए थी ये उतनी कंसिस्टेंसी में आ चुकी है। तो अब मैं गैस बंद कर देती हूँ और मैं इसे सर्व करके दिखाती हूँ कि हमारा अंडा करी कैसा बना है। आप देख सकते हैं बहुत टेस्टी लग रहा है। मैं इसे चावल के साथ सर्व कर रही हूँ। आप रोटी, चावल, पराठा किसी चीज़ के साथ भी इसे खा सकते हैं। ये बहुत टेस्टी भी लगती है। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं, मेरी वीडियोस पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट करके।